तो गाइस क्या सच में TVA डिस्ट्रॉय हो चुका है या फिर Victor Timely मर चुका है या फिर loki का डी एंड हो चुका है? इनमें से कुछ भी अगर आप सोच रहे हो तो मत सोचो, क्योंकि I have cracked the episode 5 of Loki season 2 and ये थ्योरी और भी ज्यादा प्रॉमिसिंग आपको भी लगेगी जब आप इसके सारे डॉट्स को कनेक्ट करोगे मेरे जैसे। तो एपिसोड 4 में हमें दिखाया जाता है कि टेम्पोरल लूम टूट चुका है, बिल्कुल मेरे दिल की तरह, और उसका ब्लास्ट इंपैक्ट TVA पे बहुत जोर का होगा, जिससे मोस्ट प्रोबेबली TVA डिस्ट्रॉय हो जाएगा एंड जितने भी TVA ऑफिशियल्स हैं वो सब वापस अपने टाइमलाइन में चले जाएंगे। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर उनको प्रून किया जाता तो वो वॉइड में जाते, जैसे कि रवोना गई थी, क्योंकि वही एंड ऑफ टाइम में है। लेकिन यहां पर तो TVA ही डिस्ट्रॉय हो रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबली ये लोग यहाँ पे मर जाएंगे या फिर अपने अपने टाइमलाइंस में चले जाएंगे। और अब आप पूछोगे कि तो फिर यहां बचा ही क्या? तो बॉस यहां पर दो लोग ऐसे हैं जो कि इस चीज से बच जाएंगे, और वो है loki एंड loki की वेरिएंट सिल्वी। ऐसा इसलिए क्योंकि सिल्वी के पास ही who remains का टेम्पैड है, जिससे वो टाइम डोर खोल के पास्ट में जा सकती है। वहीं अगर हम बात करें loki की, तो loki most probably time slip करेगा। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर आपको याद हो तो सीजन 1 का फोर्थ एपिसोड भी ऐसे एंड हुआ था, जहां पर हमें लगा कि loki तो गए हो, बट हमें पता चला था कि वो वॉइड चला गया था। तो सेम चीज यहाँ पे होने वाला है। बेसिकली यहाँ पे loki टाइम स्लिप करेगा, क्योंकि हम लोगों ने ट्रेलर के अंदर देखा हुआ है कि loki इसी ड्रेस में अलग अलग टाइम पीरियड में फेंका जा रहा था। प्लस अगर आपको याद हो तो एपिसोड 1 के अंदर loki को मोबियस ने टाइम स्ट्रीम से एक्सट्रैक्ट कर लिया था, मतलब अब वो किसी भी टाइमलाइन का हिस्सा नहीं है, जिसके वजह से वो फिर से टाइम स्लिप करेगा। इसीलिए वो TVA और अलग-अलग टाइमलाइन में टाइम स्लिप करते हुए हमें दिख रहा था ट्रेलर के अंदर। और यहीं पर शायद तक मेरी पुरानी थ्योरी सही हो जाए, जिसमें मैंने ये कहा था कि loki टाइम स्लिप करके जो जेट्स की शॉप के सामने आता है, ये मोस्ट प्रोबेबली वो जगह हो सकता है जहां पर मोबियस काम करता है, एंड मे बी loki ही वो बंदा हो जो मोबियस को TVA के अंदर रिक्रूट करता है। देखा जाए तो किसी को भी हम कैदी वाले ड्रेस में देखते हैं तो मे बी वो सेक्रेड टाइमलाइन में कोई क्रिमिनल हो या फिर कोई मेंटल पेशेंट। पेशेंट से याद आया, बी फिफ्टीन को हम डॉक्टर की ड्रेस में देखते हैं तो मे बी सेक्रेड टाइमलाइन में बी फिफ्टीन डॉक्टर हो सकती है। बट यहां पर ऐसा भी हो सकता है कि बी फिफ्टीन डॉक्टर नहीं बल्कि डॉक्टर के भेस में हो, क्योंकि आप पीछे टाइम डोर देख सकते हैं। खैर जो भी हो, loki जब फिर से टाइम स्लिप करेगा तो वो सबको एकजुट करके फिर से टेम्पोरल लूम को बचाने की कोशिश करेगा, एंड मोस्ट प्रोबेबली वो इस बार भी फेल करेगा, क्योंकि हम लोगों ने ट्रेलर के अंदर loki को कई बार अगेन बोलते हुए सुना है
All right. Again.
And अलग अलग शॉट देखने को मिला है टेम्पोरल लूम के सामने वाले रूम का, जिसमें एक बार तो वो माइक पकड़ा हुआ रहता है, तो कुछ शॉट हमें क्लोजअप देखने को मिले हैं। इसके अलावा ट्रेलर के एक शॉट में हम लोगों ने ये देखा था कि loki टेम्पोरल लूम की ओर खाली हाथ बढ़ रहा था, जबकि उसके हाथ में वो डिवाइस होना चाहिए जिसको लेकर Victor Timely गया था। मे बी वो अपने मैजिक से वहाँ पर टेम्पोरल लूम को ठीक करने जा रहा हो या फिर उसको रास्ते में वो डिवाइस मिल जाएगा। नेवरदलेस loki उस टेम्पोरल लूम को ठीक करने अकेला जाएगा, जो कि हम इस शॉट को देखकर कह सकते हैं, जो कि एक रीजन हो सकता है loki के टाइम स्लिप करने का। एंड यहाँ से तो ऐसा ही लग रहा है कि जैसा एपिसोड वन में हुआ था वैसा ही कुछ एपिसोड फोर में हमें देखने को मिलेगा। इनफैक्ट ट्रेलर के शॉट में हम टाइम स्लिप कर रहे loki के सामने एक और loki को देखते हैं जो कि TVA का गाइड बुक पढ़ रहा होता है। इसके अलावा आपको याद हो तो कैसे loki पास्ट में ओबी को कुछ भी बता रहा होता है तो वो प्रेजेंट में ओबी के दिमाग में अपडेट हो जाता है, मशीन तक बन जाती है जिसको बनाने के लिए loki ने पास्ट में कहा था। तो वैसा ही कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा, जहाँ पर loki जब पास्ट में जाएगा तो वो सबको पहले ही वार्न कर देगा और ऐसा होने से सब कोई पहले से ही प्रिपेयर हो जाएँगे और उसको बचाने के लिए क्या क्या करना है उसके बारे में सोचने लगेंगे। मे बी loki इस बार टाइम स्लिप करे तो वो ओबी को बोल दे कि हु ही रिमेन्स का टेम्पोरल ऑरा को टेम्पोरल रूम तक पहुँचने के लिए नेसेसरी मत रखना, वरना फिर से हमें ही who remains या उसके किसी वेरिएंट को खोजना पड़ेगा एंड उसमें काफी वक्त जाएगा। मे बी एपिसोड फाइव में हमें ओबी का भी ओरिजिन देखने को मिल जाए मोबियस के जैसे, क्योंकि यहाँ पर loki टाइम में आगे पीछे जा रहा है। एंड जैसा कि हम लोगों को loki season 2 के चार एपिसोड को देखकर समझ आ चुका है कि TVA का अपना टाइमलाइन है जिसमें अगर कोई चेंजेस होंगे तो वो उसी के अंदर होंगे, ना कि कोई ब्रांच टाइमलाइन बनेगा। तो बॉस ऐसा भी हो सकता है कि सिल्वी टाइम डोर खोले TVA के पास्ट में एंड उसमें सबको भेज दे या एटलीस्ट loki को ढकेल दे, क्योंकि अगर याद हो तो लोकी सीजन वन के अंदर सिल्वी ने यही किया था, जहाँ पर उसने अनजाने में ही सही loki को TVA के पास्ट में भेज दिया था, क्योंकि सिल्वी के पास अभी भी ही who remains का टेम्पैड है एंड उसी के बाद से ही loki टाइम स्लिप करने लगा था। एंड मेरे ख्याल से loki जब दोबारा से कोशिश करेगा टेम्पोरल लूम को फटने से रोकने में, तो शायद तक सिल्वी उसके साथ ना हो या फिर loki उसको खोज ना पाए। इसीलिए ट्रेलर के इस शॉट के अंदर हम देखते हैं कि सिल्वी के आसपास की रियलिटी नूडल्स बनने लगती है। सो मे बी जब सिल्वी ऐसा होते देखे तो वो खुद loki की मदद करने के लिए आ जाए। एंड नूडल से याद आया, Victor Timely को हम यहाँ नूडल बनते देखते हैं तो काफी लोगों को लग रहा है कि इसका खेल खत्म हो चुका है, बट ऐसा नहीं है भाई। असल में Victor Timely across the time फेंका जा चुका है एंड इसके पीछे का कारण है ये सीन जहाँ हम Victor Timely के बचपन को देखते हैं जो कि नाइनटीन्थ सेंचुरी में रहता है। एंड ये सेक्रेट टाइमलाइन है, मतलब कि ये मेन बंदा है जो ही who remains बनता है। बट ही who remains ने तो कहा था कि वो थर्टी फर्स्ट सेंचुरी से बिलोंग करता है, तो ये बंदा नाइनटीन्थ सेंचुरी से थर्टी फर्स्ट सेंचुरी में कब एंड कैसे गया? मेरे ख्याल से ये सब ही who remains का ही प्लान था, क्योंकि उसने ही कहा था रवोना को जाके डायरी ड्रॉप करो, और जब रवोना ने वो डायरी ड्रॉप वहाँ पे की तो Victor Timely ने उसको पढ़ा और फिर रिसर्च किया, जिसको फिर बाद में ओबी ने पढ़ा और फिर उसी के बेसिस पे उसने TVA की वर्किंग को बनाया एंड उसने TVA का गाइड बुक लिखा। अब देखा जाए तो यहाँ पर हम लोगों ने वो कंफ्यूजन देख रखा है जहां पे ओबी कहता है कि मैंने विक्टर से सीखा और विक्टर कहता है मैंने ओबी से सीखा, बट अल्टीमेटली ये सब ही who remains का प्लान रहता है। इसके अलावा एक और बात यहाँ पर जो मैं कहना चाहूंगा और वो ये है कि ये हम सब जानते हैं कि ही who remains सब प्लान करके बैठा है एंड इसीलिए वो श्योर था कि वही घूम फिर के इसी गद्दी में बैठेगा। और इस बंदे का सबसे वफादार अगर कोई है तो वो है मिस मिनट। मैं यहाँ रवोना का नाम लेता बट वो अभी ही who remains से गुस्सा है कि उसकी मेमोरी को मिटा दिया गया, जबकि उसी के मदद से ही who remains जीता था। एंड ये बात रवोना को पता कैसे चला? मिस मिनट के थ्रू, जो कि इतना ऑब्सेस्ड है ही who remains को लेकर, जो कि हम इस सीन में देख पाए थे जहां पे रवोना जब ही who remains के एक वेरिएंट यानी कि विक्टर के करीब आ रही थी तो वो जल रही थी। तो हो सकता है कि ये जो Victor Timely है यही ही who remains बने आगे जाकर, क्योंकि इतने सारे कैंग वेरिएंट में से शायद तक वही है जिसने मिस मिनट को बनाया। सो मिस मिनट भी चाहेगी कि घूम फिर के TVA की गद्दी पे ही who remains ही बैठे ताकि वो भी एग्जिस्टेंस में आ सके। एंड शायद तक इसीलिए जब वो शट डाउन हो रही थी तो उसने विक्टर को टारगेट करते हुए ताना मारा कि तुम उसके जैसे कभी भी नहीं बन पाओगे, ताकि ये बात विक्टर के दिल पर लगे एंड वो कुछ गड़बड़ करे। विक्टर का यहाँ पे मशीन को लेकर जाना सबसे सेंसिबल डिसीजन लगता है, गिवन the explanation कि अगर वहां कोई गड़बड़ हुआ तो विक्टर उसको सॉल्व कर सकता है। लेकिन अगर आप उसके कैरेक्टर पर ध्यान दो तो ये बंदा शुरू से ही मुसीबत देखकर भागता आया है, ना कि इसका सामना किया है। बट पता नहीं क्यों यहां पर वो अचानक से हीरो बनने का सोचता है और खुद को चाउमीन बनाने के लिए टेम्पोरल लूम की ओर बढ़ देता है।
बहादुरी दिखाने का वक्त आ गया है।
इसीलिए मेरा ऐसा मानना है कि यहां पर विक्टर मरा नहीं बल्कि वो अक्रॉस द टाइम स्कैटर हो चुका है, ठीक वैसे ही जैसे रवोना को कॉमिक्स के अंदर कैंग ने स्कैटर किया था across the time line. And just imagine कि he who remains Victor Timely का वो वर्जन हो जो कि थर्टी फर्स्ट सेंचुरी में चला गया था एंड उसने ही मिस मिनट को बनाया एंड फिर मिस मिनट को बॉडी सिर्फ इसलिए नहीं दी क्योंकि मिस मिनट ने विक्टर को ताना मारा था कि तुम कभी ही who remains नहीं बनोगे। देखा जाए तो मैं अभी ये Victor Timely वाले पॉइंट में और भी कई सारी चीजों को ऐड कर सकता हूं, लेकिन उन सबको मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा क्योंकि Victor Timely ही ही who remains है, इसके ऊपर एक वीडियो बन सकती है जिस पर मैं काम कर रहा हूं एंड मोस्ट प्रोबेबली वो जल्दी ही आ जाएगा। इसके अलावा अगर आपके मन में भी कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए पूछ सकते हैं। अगर मुझे इंटरेस्टिंग लगा तो मैं उसको अपने थ्योरी वीडियो में ही जोड़ लूंगा या फिर कमेंट से क्वेश्चन वाले में ऐड कर दूंगा। तो गाइस कैसा लगा आपको हमारा आज का ये वीडियो और इसमें बताए गए Theories आपको कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन के जरिए जरूर बताइएगा। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड पुराने हैं तो प्लीज चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि है लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते जाएं। Thank you for watching this video, stay tuned.